Very good evening to all of you. मैं Ravi Tiwari आपके अपना online institute target with Alok से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। रट लो की इस महत्वपूर्ण श्रृंखला में current affairs के एक महत्वपूर्ण व्याख्यात्मक प्रश्नों की श्रृंखला के साथ मैं फिर एक बार आपके समक्ष उपस्थित हूं। आइए हम लोग शुरुआत करते हैं इस रट लो की। जैसे कि आप जानते हैं कि आगामी समय में प्रदेश में बड़ी परीक्षाएं आपकी होने वाली हैं और इसके लिए एक रटलो सीरीज संस्थान की तरफ से आपको दी जा रही है कि जिससे आपके करंट के प्रश्न गलत ना हो और ज्यादा से ज्यादा तैयारी संस्थान की तरफ से आपकी कराई जा सके। तो आइए बिना समय गवाए हुए हम लोग इसकी शुरुआत करते हैं। उससे पहले मैं दो महत्वपूर्ण जानकारियां आप लोगों को दे दूं संस्थान की तरफ से। आइए देखिए, यूपी और बिहार एसआई के जो भी सदस्य हैं और जो एडमिशन लेना चाहते हैं, एडमिशन प्रक्रिया भी खुली हुई है। आप अभी भी अपने एडमिशन को सुनिश्चित करा सकते हैं आसान प्रक्रिया से। आपको एक नंबर है 73980 और इसके बाद फिर लिखा है 35775। आपको इस नंबर पर एंट्री एसआई लिखकर भेज देना है, चाहे आप यूपी से हो चाहे आप बिहार से हो, और आप अगले जो है कुछ ही घंटों में अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा लीजिए। अभी 1 2 3 दिन प्रवेश हमारे खुले हुए हैं। एक और बात, जो लोग यूपी टेट का इंतजार कर रहे हैं उनका इंतजार यूपी टेट का खत्म हुआ है। यूपी टेट का बिल्कुल नया बैच संस्थान में कल से ही लाया जा रहा है और संस्थान इसकी पूरी योजना पर कल आपसे बात करेगा और कल और परसों में इस बैच से संबंधित समस्त जानकारियां आप लोगों को प्रेषित कर दी जाएंगी कि ये बैच कब से क्या चल रहा है और कैसे आप इसमें प्रवेश को सुनिश्चित कर सकते हैं। तो जो यूपी टेट वाले हैं वो तैयार रहे, कल और परसों इसकी संपूर्ण योजना आपको प्रेषित की जाएगी। आइए पढ़ाई लिखाई की शुरुआत करते हैं। पहला एक महत्वपूर्ण प्रश्न यहां से लेते हैं, आप लोग भी जो है इसका उत्तर करिए। पहला प्रश्न यहां पर देख रहे हैं आप लोग, मैं प्रश्न के बाद थोड़ा सा स्क्रीन से बगल हो जाऊंगा ताकि आप प्रश्न को अच्छे से पढ़ सकें। पहला प्रश्न है, नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड द्वारा संचालित अलियाली झिया कार्यक्रम का संबंध किससे है? देखिए, अलियाली झिया जो कार्यक्रम है वह है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की तर्ज पर है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के बारे में आप सभी लोग जानते हैं। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, इसी अभियान की तर्ज पर ये अलियाली झिया कार्यक्रम है। नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी जो है ये आपकी उड़ीसा में है। कहां पर है? उड़ीसा। तो ये उड़ीसा राज्य सरकार का कार्यक्रम है इसी तर्ज पर, क्लियर है। और जिसका संबंध क्या है? बालिका शिक्षा और महिला उत्थान, है ना। तो इसका किससे संबंध है? बालिका शिक्षा और महिला उत्थान से संबंधित है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो ये है, आप गौर से देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण है और इसकी शुरुआत जनवरी 2015 में हरियाणा के पानीपत से की गई थी। कहां से? हरियाणा के पानीपत से की गई थी। यहां पर जनवरी 2015 में। एक इससे महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कितने मंत्रालयों की संयुक्त योजना है, तो ये इतनी बड़ी योजना है जिस पर 4 मंत्रालय एक साथ काम कर रहे हैं, है ना। कौन कौन से? महिला कल्याण एवं बाल विकास मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्रालय, परिवार कल्याण मंत्रालय और मानव संसाधन विकास मंत्रालय। 4 मंत्रालयों की संयुक्त योजना है, है ना। और ये पायलट प्रोजेक्ट के रूप में इस समय चल रही है। मैं ये जानकारी आपको बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के रूप में दे रहा था और इसी कार्यक्रम के आधार पर उड़ीसा राज्य सरकार ने अलियाली झिया एक जो है नई योजना लाई, जिसका भी संबंध और प्रारूप बिल्कुल इसी योजना पर आधारित है, बालिका शिक्षा एवं महिला उत्थान। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न है आपका, वह प्रौद्योगिकी तकनीक जिसने भारतीय रेलवे द्वारा पटरियों पर अवरोधों की, मैं प्रश्न को एक बार आपसे डिस्कस कर चुका हूं, अच्छे से पढ़ ले, पटरियों पर अवरोधों की जानकारी के लिए विकसित किया, तो इसको हम लोग कहते हैं त्रिनेत्र। क्या है उत्तर? त्रिनेत्र। त्रिनेत्र एक ऐसी तकनीक है जो opticals, ultraviolet fibre, opticals और अल्ट्रासोनिक तरंगों के माध्यम से घने कोहरे में भी अवरोधों और खतरों की पहचान कर लेगा, जिससे आपकी यात्रा सुगम हो सके, सफल हो सके और रेल की जो अनहोने समाचार रेलवे के आप सुनते हैं, उन समाचारों से आपको बचाया जा सके, देश के संसाधनों को, साधनों को सुरक्षित किया जा सके, आपको सुरक्षित रखा जा सके। तो रेलवे इस पर काम कर रहा है और इस योजना का नाम हमारा क्या है बताइए? त्रिनेत्र, है ना, त्रिनेत्र। आइए अगला प्रश्न है आप लोगों का, तीसरा प्रश्न, बहुचर्चित सबरीमाला मंदिर के शब्द सबरीमाला का शाब्दिक अर्थ क्या है? आप लोग बताइए। ये प्रश्न अभी कुछ दिन पहले जो एक परीक्षा हुई उस परीक्षा में प्रश्न आपका पूछला भी गया था, बताइए तो इसका शाब्दिक अर्थ क्या है बताइए। तो देखिए सबरीमाला जो है, एक तो आप ये जान लें ये मलयालम भाषा का शब्द है, मलयालम भाषा का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? पर्वत। क्या है? शाब्दिक अर्थ है पर्वत। सबरीमाला जो है, है ना, ये केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम से 175 किलोमीटर दूर स्थित एक मंदिर है जो अभी कुछ दिन पहले विवाद में रहा, जहां पर सभी उम्र की महिलाओं के प्रवेश को वर्जित किया गया था। मतलब सभी उम्र की महिलाएं नहीं जा सकती थी, एक निश्चित परास्थी उम्र की वही महिलाएं जा सकती थी। बाद में ये मामला जब सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट गया तो इस पर नए गाइडेंस आए, तो सबरीमाला एक विवादित मुद्दा रहा। आप सभी लोगों को याद रखना, मलयालम भाषा का शब्द है और इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? पर्वत होता है। आइए चौथे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। लिखा है वह देश जहां विश्व का सबसे ऊंचाई पर स्थित मौसम स्टेशन सेंटर बनाया गया। देखिए बताइए, आप लोग बताइए, नेशनल ज्योग्राफिक द्वारा, किसके द्वारा? नेशनल ज्योग्राफिक, है ना, नेशनल ज्योग्राफिक के द्वारा सबसे ऊंचा मौसम केंद्र जिससे मौसम संबंधी समस्त जानकारियों को पैनी नजर से देखा जा सके और प्राप्त किया जा सके और उनके अनुमानों को और सटीक बनाया जा सके, इसके लिए एक मौसम केंद्र नेपाल में माउंट एवरेस्ट पर स्थापित किया गया है। माउंट एवरेस्ट है ना, और ये विश्व का सबसे ऊंचा मौसम केंद्र है जिसकी ऊंचाई है 8430 मीटर। क्या है इसकी ऊंचाई? 8430 मीटर इसकी ऊंचाई है। डिटेल इसको आप देख लीजिए और जो ये आपके काम आएगा। क्लियर है? आइए, तो नेपाल इसका सही उत्तर है। पांचवें प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। वह राज्य जिसके प्रसिद्ध बौद्ध स्थल चौखंडी स्तूप को राष्ट्रीय महत्व का संरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया है ना। चलिए, चार विकल्प हैं आप लोगों के, सुना होगा आप लोगों ने चौखंडी स्तूप, बताइए। पहली बात तो ये देख लीजिए, जो चौखंडी स्तूप है, है ना, ये उत्तर प्रदेश के सारनाथ में स्थित है। सारनाथ में स्थित है, है ना, सारनाथ में स्थित है। कहां पे? चौखंडी स्तूप। तो सबसे पहले तो इसका उत्तर क्या होगा? उत्तर प्रदेश होगा, चौखंडी स्तूप। और एक और बात, ये प्रश्न एक बार परीक्षा में आपसे पूछा जा चुका है कि चौखंडी स्तूप के बारे में कहां विवरण मिलता है? होयनसांग, जो चीनी यात्री आपका था होयनसांग, होयनसांग के विवरणों में यहां पर सारनाथ के चौखंडी स्तूप के बारे में विवरण मिलता है, क्योंकि वहां पर बौद्ध धर्म से संबंधित बहुत सारे विवरण आपको प्रेषित किए गए हैं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? उत्तर प्रदेश, है ना। अगर आपसे पूछा जाए कि चौखंडी स्तूप कहां स्थित है, प्रसिद्ध बौद्ध स्थल, तो ये अपने राज्य उत्तर प्रदेश के सारनाथ में स्थित है। क्लियर है? आइए छठवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 2011 की जनगणना अब तक की कौन सी जनगणना है? बताइए, 2011 की जनगणना अब तक की कौन सी जनगणना है? चलिए, तो 2011 की जनगणना अब तक की 15वीं जनगणना है। क्लियर? स्वतंत्र भारत की 7वीं जनगणना है और 21वीं सदी की दूसरी जनगणना है। ध्यान से सुनिए, है ना। अब तक की 15वीं जनगणना, स्वतंत्र भारत की 7वीं जनगणना और 21वीं सदी की दूसरी जनगणना। सबसे पहले लॉर्ड मेयो के काल में 1972 में इसकी शुरुआत हुई थी और इसके बाद 1981 में लॉर्ड रिपन के शासनकाल से यह नियमित हुई और प्रत्येक 10 वर्ष के अंतराल पर कराई जाने लगी। नियमित हुई और प्रत्येक 10 वर्ष के अंतराल पर कराई जाने लगी। हमारी जो 15वीं जनगणना थी इसका आदर्श वाक्य था, हमारी जनगणना हमारा भविष्य, हमारी जनगणना हमारा भविष्य। और इसका मैस्कोट और शुभंकर था एक प्रगणक शिक्षिका। क्या था? प्रगणक शिक्षिका। क्लियर है? आइए आगे बढ़ते हैं।
जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार राष्ट्रीय लिंगानुपात क्या है? ये कुछ महत्वपूर्ण ऐसे प्रश्न हैं जिन्हें आपको याद भी रखना है और ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण भी है। आइए, हाँ, एक चीज देखिए मैं आपको और बता दूं, यहां पर एक प्रश्न आपका आता है कि जनगणना का सबसे प्रथम विवरण, जैसे आपने लॉर्ड मेयो लॉर्ड रिपिन तो याद कर लिया, जनगणना का सबसे प्रथम विवरण किस मुगलकालीन लेखक के विवरणों में मिलता है? तो अबुल फजल के आईने अकबरी में सबसे पहले जनगणना से संबंधित विवरण मिलते हैं। तो ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न एक बार पूछा जा चुका है कि जनगणना से संबंधित कहां मिलता है, विवरण कहां मिलता है? तो आईने अकबरी में मिलता है अबुल फजल के सबसे पहले। आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। सातवां प्रश्न आपका है, राष्ट्रीय लिंगानुपात क्या है? बताइए, आप लोग उत्तर करिए, मैंने खूब आप लोगों को ये चीजें बताई है, कितना है बताइए। तो देखिए जो राष्ट्रीय लिंगानुपात है वो आपका है 943, है ना, 943। यहां पर दो चीजें और याद रख लीजिए कि सबसे ज्यादा कहां का है और सबसे कम कहां का है। क्लियर? सबसे ज्यादा जो है वो केरल का है, कितना? 1084। हमें सीखना चाहिए केरल से। और सबसे कम जो है वो हरियाणा का है, हरियाणा का है। हरियाणा का कितना है? 879, 879। क्लियर? हरियाणा का कितना है? 879, 879। और अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश का 912 है, जो राष्ट्रीय लिंगानुपात से 31 अंक कम है। कितना कम है? 31 अंक कम है। ये सारे विवरण आप याद रखिएगा क्योंकि ये सारे विवरण आपके काम के हैं और आपको काम आएंगे। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। आठवां प्रश्न, 15वीं वन रिपोर्ट के अनुसार निम्न में से, 15वीं वन रिपोर्ट के अनुसार निम्न में से सर्वाधिक कमी दर्ज की गई। वन क्षेत्रफल में सर्वाधिक कमी कहां दर्ज की गई? देखिए वन क्षेत्रफल की सर्वाधिक कमी जो दर्ज की गई वो की गई मिजोरम में। क्लियर है? और सर्वाधिक वृद्धि जो दर्ज की गई वो की गई आंध्र प्रदेश में। कमी और वृद्धि से आशय हमारा ये नहीं होता कि यहां पर वन क्षेत्र सबसे अधिक है। वन क्षेत्र सबसे अधिक होना एक अलग बात होती है। जब हम कमी और वृद्धि को देखते हैं तो इसका मतलब यह होता है कि हमने पिछली दो रिपोर्ट्स को कंपेयर किया है। पिछली दो रिपोर्ट्स को क्या किया है? कंपेयर किया है। और पिछली दो रिपोर्ट्स में जिसमें सबसे ज्यादा वन लगाए गए तो कहां पे लगाए गए? आंध्र प्रदेश में लगाए गए। और सबसे कम वन लगाए गए तो कहां पे लगाए गए? मिजोरम में। तो इस प्रश्न का आपका उत्तर क्या होगा? मिजोरम होगा। अगर पूछा जाए कि सबसे ज्यादा वृद्धि कहां पे हुई तो आंध्र प्रदेश में हुई। लेकिन अगर मैं कहूं कि सबसे ज्यादा वन कहां पे है क्षेत्रफल के हिसाब से तो मध्य प्रदेश में है। और सबसे कम कहां पे है तो हरियाणा में है। कहां पे है? हरियाणा में। ध्यान रखना। सबसे ज्यादा अगर आपसे पूछा जाए तो कहां पे है बताइए? मध्य प्रदेश में। और सबसे कम कहां पे? हरियाणा। हम 15वीं वन रिपोर्ट के बारे में बात कर रहे हैं। वन रिपोर्ट प्रत्येक 2 वर्ष के बाद आती है और जब तक नई वन रिपोर्ट नहीं आई ये 15वीं वन रिपोर्ट के आंकड़े ही आपके लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। आइए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। नौवां प्रश्न, प्रित्जर पुरस्कार 2019 निम्न में से किसे प्रदान किया गया? देखिए, प्रित्जर पुरस्कार जो है ये पुलित्जर से मिलता है, लेकिन ये दोनों अलग अलग है, है ना, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। प्रित्जर पुरस्कार जो है वो वास्तुकला के लिए दिया जाता है, आर्किटेक्चर के लिए दिया जाता है, वास्तुकला के लिए दिया जाता है। पिछले वर्ष ये वास्तुकला का जो प्रतिष्ठित पुरस्कार था वो भारतीय को मिला था, जिनका नाम था बालकृष्णन दोषी साहब को पिछले वर्ष। इस वर्ष का जो पुरस्कार है वो मिला है अराता इसोजाकी को, और ये जापान की है। कहां के? जापान के हैं। और अराता इसोजाकी को इस बार का 2019 का प्रित्जकर पुरस्कार दिया गया है। आइए अगले सवाल पे बढ़ते हैं। 10वां, वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2019 निम्न में से किस देश के शिक्षक को प्रदान किया गया? देखिए, वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2019 चीन के शिक्षक, क्षमा करिएगा, केन्या के शिक्षक को प्राप्त किया गया, और केन्या के विज्ञान के शिक्षक को प्राप्त किया गया, और जिस शिक्षक को प्राप्त किया गया उनका नाम था पीटर तबीची। पीटर तबीची ये विज्ञान के शिक्षक है केन्या के, और इनको वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2019 प्राप्त किया गया, प्रदान किया गया। यह जो पुरस्कार होता है ये वार्की फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है। किस द्वारा? वार्की फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है। अच्छे से जान लीजिए, वार्की फाउंडेशन जो आपका है वह गरीब बच्चों की पढ़ाई लिखाई के लिए कार्य करने वाला एक महत्वपूर्ण संगठन है। क्लियर है? और उसके द्वारा ये पुरस्कार, आप फाउंडेशन के द्वारा पुरस्कार दिया जाता है, और पीटर तबीची जी को ये पुरस्कार दिया गया। आइए अगले पे चलते हैं। 18वें एशियाई खेलों में भारत की तरफ से पहला स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाले खिलाड़ी का नाम क्या था? बताएं तेजी से। पहला स्वर्ण पदक 18वें एशियाई खेलों में प्राप्त किया था बजरंग पुनिया ने। किसने? बजरंग पुनिया जी ने प्राप्त किया था। अगर मैं आपसे पूछूं कि ये बताइए कि जो 18वें एशियाई खेल है वो कहां आयोजित किए गए, तो आपका उत्तर क्या होगा? इसका तो बजरंग पुनिया था, ये सही है। 18वें एशियाई खेल कहां आयोजित किए गए, तो आप कहेंगे सर इंडोनेशिया में। कहां? इंडोनेशिया में आयोजित किए गए, और इंडोनेशिया के दो शहरों में आयोजित किए गए। कहां पर? जकार्ता और पालेमबांग। इंडोनेशिया के दो शहरों में आयोजित किए गए, जकार्ता और पालेमबांग में। तो ये आपको याद रखना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है आपका। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 12वां प्रश्न है, केंद्र सरकार द्वारा किन किन मंत्रालयों को एकीकृत करने का निर्णय लिया गया है? बताइए। तो आप कहेंगे कृषि और ग्रामीण विकास मंत्रालय को एकीकृत करने का निर्णय कुछ दिन पहले केंद्र सरकार ने लिया है। क्लियर? कौन कौन से मंत्रालय? कृषि और ग्रामीण विकास मंत्रालय को एकीकृत करने का निर्णय केंद्र सरकार द्वारा लिया गया है। आइए आप लोग भी उत्तर करिए तेजी से।
महाराष्ट्र सरकार द्वारा जारी सुपर 50 पहल का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? देखिए, हाँ, जनजातीय विद्यार्थियों के लिए सुपर 50 जो है, है ना, ये सुपर 30 जो आप प्रतिष्ठित आनंद कुमार जी का प्रोग्राम है, जिस पर अभी एक मूवी भी आई थी जिसमें ऋतिक रोशन ने एक बेहतरीन अभिनय किया था, और उसी पर आधारित एक प्रोग्राम है सुपर 50, जिसको पेस एजुकेशनल फाउंडेशन के माध्यम से महाराष्ट्र राज्य सरकार चलाती है, जिसका प्रमुख उद्देश्य क्या है? जनजातीय विद्यार्थियों के लिए जो डॉक्टर और इंजीनियर बन जाते हैं, इंजीनियर बनना चाहते हैं लेकिन सुविधाओं के अभाव से जूझ रहे हैं, ऐसे विद्यार्थियों के लिए एक शानदार सुविधाएं उत्पन्न कराना, साधन और संसाधन उपलब्ध कराना, ताकि वो अपनी पढ़ाई लिखाई जारी रख सके। तो ये महाराष्ट्र सरकार, राज्य सरकार का एक अच्छा प्रयास है और आप लोगों का उत्तर होगा ए। क्लियर है? आइए 14वां प्रश्न, हाल ही में विश्व वन्यजीव कोष भारत एवं डिस्कवरी चैनल डिस्कवरी इंडिया ने वन निदेशालय पश्चिम बंगाल सरकार के साथ किसके संरक्षण के लिए भागीदारी की? सुंदरबन। सुंदरबन के संरक्षण के लिए भागीदारी की। क्लियर? देखिए, सुंदरबन एक आरक्षित क्षेत्र है, आप लोग जानते हैं, और कई मामलों में आरक्षित है ना, वाघ के लिए भी आरक्षित है। सुंदरबन का मैं आपको कुछ बात बता दूं, ये हम लोग देखते हैं तो मेघना और पद्मा नदियों के डेल्टा पर अवसाद के जमाव के कारण, किसके कारण? अवसाद के जमाव। यहां से कई प्रश्न बनते हैं, आपको सारे प्रश्न एक बार क्लियर। अवसाद के जमाव के कारण एक डेल्टा का निर्माण हुआ है और इस डेल्टा को हम लोग क्या कहते हैं? सुंदरबन। सुंदरबन। तो पहला तो किस किस नदी? मेघना और पद्मा। किस पर्यावरणीय घटना के कारण इसका निर्माण हुआ? तो आप कहेंगे अवसाद के जमाव के कारण। किस पर्यावरणीय घटना के कारण? अवसाद के जमाव के कारण। तो सुंदरबन डेल्टा। क्लियर? एक बात है। अब ये जो डेल्टा का क्षेत्र है, यहां पर मैंग्रोव वन क्षेत्र की अधिकता है। कैसा वन क्षेत्र पाया जाता है? मैंग्रोव वन क्षेत्र। और ये जो मैंग्रोव वन क्षेत्र है, यहां पर जो सबसे ज्यादा पेड़ पाए जाते हैं वो सुंदरी के वृक्ष पाए जाते हैं, सुंदरी के वृक्ष। तो मैंग्रोव वन क्षेत्र मेघना पद्मा नदी में किस पर्यावरणीय घटना के कारण? अवसाद के जमाव के कारण जिस डेल्टा का निर्माण हुआ सुंदरबन, यहां पर मैंग्रोव वन क्षेत्र पाए जाते हैं जहां पर सुंदरी के वृक्षों की अधिकता है। यह डिटेल आपके लिए महत्वपूर्ण है और इसका सही उत्तर आपका क्या होगा बताइए? ए होगा, सुंदरबन इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 15वां प्रश्न, हाल ही में प्रतिष्ठित अमेरिका पत्रिका फोर्ब्स द्वारा जारी विश्व के सबसे ज्यादा कमाई करने वाले अभिनेताओं की सूची में शामिल एकमात्र जो भारतीय अभिनेता है वो कौन है? अक्षय कुमार। एकमात्र जो भारतीय अभिनेता है वो कौन है बताइए? अक्षय कुमार है। और यहां पर जो शीर्ष स्थान है वो किसका है? अमेरिकी अभिनेता ड्वेन जॉनसन। अमेरिकी अभिनेता ड्वेन जॉनसन जो है आपका, ये शीर्ष स्थान पर है और भारत के एकमात्र अभिनेता है कौन है बताइए? अक्षय कुमार है। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़िए। 16वां प्रश्न आपका है। चलिए 16वें प्रश्न से पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं। देखिए ये मेरी किताब है, क्लियर है, रीजनिंग की किताब है। आप में से बहुत सारे लोगों तक पहुंच चुकी है, जिन लोगों तक पहुंच चुकी है वो फीडबैक दे सकते हैं, लेकिन जिन लोगों तक नहीं पहुंची है, है ना, आप ये देखिए वर्बल, नॉन वर्बल और एनालिटिकल रीजनिंग की एकमात्र ऐसी किताब जिसमें आपको रीजनिंग का पूरा सिलेबस कवर है। कोई ऐसा टॉपिक किसी परीक्षा का हो नहीं सकता रीजनिंग का जो आपको यहां पर ना मिले। स्वयं मेरे 3 वर्षों की मेहनत का परिणाम है, बहुत सारे लोगों तक पहुंची है। एक बात, चाहे आप यूपी SSSC की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप UPSI की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप बैंक पीओ की तैयारी कर रहे हो, प्रैक्टिस सेट भी है और कॉन्सेप्ट भी है। जितनी सरल भाषा में मैं पढ़ाता हूं उतनी सरल भाषा यहां पे लिखी गई है। प्रैक्टिस सेट और कॉन्सेप्ट दोनों का बेहतरीन समावेशन इसमें किया गया है। ये आपके लिए एक अच्छा इन्वेस्टमेंट हो सकता है लाइफ के लिए। क्लियर? एक और बात, आप बहुत आसानी से इस किताब को मंगा भी सकते हैं। जैसे आप घर बैठे इस किताब को कैसे प्राप्त करें, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। एक नंबर है आपका डिस्ट्रीब्यूशन का 9452275777। इस नंबर पर आप Whatsapp पर या तो बुक लिखकर भेज दें या आप कॉल कर दें। क्लियर? आप भारत के किसी भी हिस्से में रहते हो, 10 दिन के अंदर किताब आपके घर पहुंचा दी जाएगी। किताब का प्राइस तो 470 है, लेकिन अभी आप लोगों को लगभग ये बहुत कम प्राइस में और बहुत कम 50, 40, 50, 60% डिस्काउंट मतलब, लेकिन अभी आपको ये बहुत कम प्राइस में यहां से आपको मिल रही है और आप इसको प्राप्त कर सकते हैं। कोरियर भी संस्थान की तरफ से बिल्कुल फ्री है, है ना, कोरियर भी फ्री है और बहुत कम रेट में ऑफर प्राइस में आपको दी जा रही है। आप अपनी बुकिंग कर लीजिए, आप जैसे ही बुकिंग करेंगे किताब आपके घर पहुंच जाएगी। क्लियर है? हमें लगता है अब इसमें कोई समस्या आपको नहीं होगी। आप में से जो लोग इच्छुक है मंगवा सकते हैं और जिन लोगों के पास पहुंच गई है वो कमेंट करके बाकी लोगों को फीडबैक भी दे सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। रीजनिंग है ना, verbal, non verbal and analytical तीनों है इसमें।
भारत के पहले स्पेस साइंस म्यूजियम का उद्घाटन कहां किया गया? भारत के पहले स्पेस साइंस म्यूजियम का उद्घाटन हैदराबाद में किया गया, ध्यान रखिएगा। और इसका प्रमुख उद्देश्य था क्या? अंतरिक्ष और तकनीकी में लोगों की रुचि को बढ़ावा देना और बहुत सारे ऐसे अनछुए पहलू हैं जिनके बारे में लोग नहीं जानते, उन्हें इससे अवेयर कराना। आइए, ये इसका प्रमुख उद्देश्य था। 17वां, पुस्तक कश्मीर अनटोल्ड स्टोरी है ना, हाँ, क्लासिफाइड के लेखक कौन है? यह प्रश्न इसलिए शामिल किया गया आज के इसमें क्योंकि कश्मीर में बहुत जो है दिक्कत मची हुई है और इन्होंने 370 पर काफी लिखा है, इसलिए पुस्तक आपके काम की हो सकती है। और इसका जो सही उत्तर है वो है इकबाल चंद मल्होत्रा और महरूफ राजा, है ना, महरूफ राजा, ये इनके लेखक हैं, ध्यान रखिएगा। किताब का नाम है कश्मीर अनटोल्ड स्टोरी, क्लासिफाइड के लेखक आपसे पूछा गया था। आइए 18वां प्रश्न, हाल ही में किन देशों की नौसेनाओं के मध्य वार्षिक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास कोकण 2019 आयोजित किया गया? देखिए, कोकण जो है वो 2014 से प्रत्येक वर्ष आयोजित होता है, क्लियर है। ये भारत एवं ब्रिटेन की सेनाओं के मध्य प्रत्येक वर्ष होने वाला युद्धाभ्यास है और अभी ये युद्धाभ्यास यूके, यूनाइटेड किंगडम के दक्षिणी तट पर आयोजित किया जा रहा है, दक्षिणी तट पर आयोजित किया जा रहा है, ध्यान रखना है आपको। 19वां, होलोंगी हवाई अड्डे का निर्माण कार्य 31 मार्च 2022 तक पूरा हो जाएगा। यह किस राज्य में स्थित है बताइए? यह तो आपने खूब सुना होगा, बताएं इसका सही उत्तर आपका क्या होगा बताइए। देखिए, यह अरुणाचल प्रदेश में ईटानगर के पास स्थित है। यह अरुणाचल प्रदेश में ईटानगर के पास स्थित है, ध्यान रखिएगा। 20वां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य द्वारा तंबाकू को ए श्रेणी के जहर के तौर पर वर्गीकृत किया गया? बहुत नुकसान है जो लोग तंबाकू खाते हैं, तंबाकू वैज्ञानिक चेतावनी भी लिखी रहती है, लेकिन हम नकारात्मक चीजों की तरफ ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं। तो एक राज्य की विधानसभा ने इस पर निर्णय लेते हुए, कर्नाटक राज्य है आपका, और इसको ए श्रेणी के जहर में शामिल किया है। क्लियर? इसका मतलब है आप स्वीट पॉइजन ले रहे हैं अगर आप तंबाकू खा रहे हैं। कर्नाटक राज्य सरकार अपने लोगों को ये समझाना चाह रही है और समस्त राज्य के लोगों को के सामने एक उदाहरण है, ऐसी चीजों से दूर रहना चाहिए। कर्नाटक इसका सही उत्तर होगा। 21वां प्रश्न, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा भूकंपीय गतिविधि हेतु ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, जिसको आप कहते हैं जीपीएस, मोबाइल में अक्सर आप इसको पढ़ते हैं, इसका फुल फॉर्म होता है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, स्टेशन स्थापित किए गए कितने? 22। हाँ, सूचनाओं को और अचूक बनाया जा सके, पूर्वानुमान को और सटीक किया जा सके, सटीक बनाया जा सके, इसके लिए भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा 22 नए जीपीएस ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, जो केवल भूकंप अवरोधक के रूप में काम करेंगे, भूकंप की जानकारी देंगे, बनाए गए हैं। तो इसका सही उत्तर होगा आपका 22। 23वां, वह केंद्रीय मंत्रालय जिसके द्वारा भारतीय सांकेतिक भाषा शब्दकोश जारी किए गए। देखिए ये दूसरा संस्करण था। कौन सा? भारतीय सांकेतिक भाषा शब्दकोश का ये दूसरा संस्करण था और ये संस्करण जारी किया सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने। किसने जारी किया? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने। आइए अगला प्रश्न है 23वां, केंद्र सरकार द्वारा किस क्षेत्र में सेवाओं के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है? देखिए शांति स्वरूप भटनागर जी एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे और वैज्ञानिकों और प्रौद्योगिकी के लिए प्रतिष्ठित पुरस्कार भारत में प्रदान किया जाता है, विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए। आइए अगला प्रश्न है आपका, वह पूर्वोत्तर राज्य जहां इलेक्ट्रॉनिक निगरानी परियोजना की स्थापना की गई ताकि घुसपैठ को रोका जा सके, असम आपका सही उत्तर होगा। क्या होगा? असम आपका इसका सही उत्तर है। आइए वह राज्य जहां स्थित दीपोर बील को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया। ये जो नाम था कुछ दिन पहले आपको जो है बहुत आपने चर्चा में रहा, क्लियर है? तो देखिए ये असम में स्थित है। गुवाहाटी अगर हम देखें, गुवाहाटी के पश्चिमी क्षेत्र में स्थित है, पश्चिमी क्षेत्र में स्थित है, क्लियर है? NGT national green tribunal of India ने इसको अभी क्या नाम है, दीपोर बील को सेंसिटिव जोन घोषित किया है गया है, क्योंकि यह एक संरक्षित पक्षी क्षेत्र है, संरक्षित पक्षी क्षेत्र है, क्योंकि यह एक संरक्षित पक्षी क्षेत्र है। आइए गहरे समुद्री क्षेत्र में खनिज खनन हेतु किस परियोजना को शुरू किया जाएगा, बताइए। गहरे खनिज क्षेत्र में, समुद्री क्षेत्र में खनिज खनन हेतु समुद्रायन परियोजना को, जिससे गर्भ में छिपे हुए महत्वपूर्ण खनिज, उनकी उपस्थिति कितनी है और वो कितने काम आ सकते हैं, ऐसे प्रमुख बिंदुओं पर जानकारी के लिए जो केंद्र सरकार की योजना है वो कौन सी है? समुद्रायन, जिसका प्रमुख उद्देश्य क्या है? गहरे समुद्री क्षेत्र में खनिज खनन करना, जिससे इस पर और रिसर्च किया जा सके और पता किया जा सके कि कितने भविष्य में हमारे काम आ सकते हैं। 27वां, वह राज्य जिसके मंदिर के प्रसादम को भौगोलिक संकेत जीआई टैग, देखिए जीआई टैग पर एक पूरा अभी आपको विवरण देना है, क्लास लेनी है और ये महत्वपूर्ण चीज हो गई है आपको बताने के लिए, क्लियर। अभी मैंने कोल्हापुरी चप्पल का भी आपको जीआई टैग अब पिछले रटलों में डिस्कस किया था। अब इसका बताइए सही उत्तर क्या होगा। तो देखिए हाँ, तो इसका सही उत्तर आपका होगा तमिलनाडु। तमिलनाडु के पलानी नामक स्थान के, पलानी नामक स्थान के मुरुगन मंदिर के प्रसादम को जीआई टैग मिला है। भौगोलिक क्षेत्र प्रसादम को जीआई भौगोलिक टैग दिया गया है। तो सही उत्तर क्या है? तमिलनाडु। और तमिलनाडु में भी कहां पर? मुरुगन प्रसादम, पलानी नामक स्थान, मुरुगन का मंदिर, इसके प्रसादम को जीआई टैग दिया गया है। विश्व का एकमात्र संरक्षित क्षेत्र जहां मैंग्रोव बाघ निवास करते हैं। अभी हाल मैंने आपको बताया मैंग्रोव का मतलब है सुंदरबन, क्लियर किया अभी आपने, पश्चिम बंगाल में कहां पे? सुंदरबन। मैंग्रोव बाघ एक महत्वपूर्ण बाघ की प्रजाति मैंग्रोव बाघ, जिसके लिए कैट प्रोजेक्ट भी चलाया जा रहा है ना। हाँ, कंजर्विंग एकर्स ऑफ टाइगर्स। अगर आपसे पूछा जाए कैट प्रोजेक्ट किससे संबंधित है तो बिल्ली पर टिक मत कर दीजिएगा, ये किससे संबंधित है? बाघ से संबंधित है, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है? Conserving acres, acre, conserving acres for tigers. ये कैट प्रोजेक्ट भी चलाया जा रहा है और कहां निवास करते हैं? सुंदरबन में। आइए, एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान किस दक्षिण भारतीय राज्य में स्थित है? अब ये तो आपने कई बार सुना होगा, इसका उत्तर तो आपको करना चाहिए, बताइए। हाँ, कहां पे स्थित है बताइए? यह जो है केरल में है ना, अनामलाई की पहाड़ियों पर स्थित है। अनामलाई जो पहाड़ी क्षेत्र है उसमें ये स्थित है, ध्यान रखिएगा, अनामलाई पहाड़ी क्षेत्र में ये यहां पर स्थित है। हाँ, ये संरक्षित पारिस्थितिकी क्षेत्र है, ये संरक्षित पारिस्थितिकी क्षेत्र है, ध्यान रखिए, पारिस्थितिकी क्षेत्र संरक्षित कौन सा? एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान संयुक्त संरक्षित पारिस्थितिकी क्षेत्र केरल में अनामलाई पहाड़ी के आसपास है का क्षेत्र जो है। 30वां, जल संरक्षण सुनिश्चित करने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा है? मैं एक बार और क्वेश्चन डिस्कस कर चुका हूं, मेघालय। मेघालय ने स्टेप लिया है कि जल संरक्षण, देखिए save daughter and save water हमारे जीवन की जरूरत है, क्लियर। जल संरक्षण करिए, बहुत सारे ऐसे स्थान हैं जहां एक बूंद पानी नहीं है। आप देखते हैं विदर्भ और बुंदेलखंड की स्थिति बहुत खराब हो जाती है सूखे के समय, है ना। मेघालय ने इंसेंटिव लिया है, मेघालय से इंसेंटिव के साथ आगे बढ़ रहा है, ठीक। आज तबीयत थोड़ी सी नासार है इसलिए 30 प्रश्नों की ही श्रृंखला लेके आया हूं और 30 ही प्रश्नों पर रुक जाऊंगा। कल मतलब एक दो दिन के अंतराल के बाद और सारे बहुत सारे प्रश्नों की श्रृंखला लेकर आपके समक्ष उपस्थित होता रहूंगा, क्लियर है। सभी जानकारियां मैं आपको दे चुका हूं, क्लियर है। यूपी बिहार एसआई बैच में एडमिशन चल रहा है, टेट वाले कल या परसों का इंतजार करेंगे। नया स्वतंत्र बैच, इसके एडमिशन की प्रक्रिया मैंने शुरू में बताई है और इसका नया स्वतंत्र बैच आ रहा है। आप लोगों का इंतजार समाप्त, कल और परसों में आप जो है इसको हम लोगों की संस्था की पूरी योजना कल और परसों में आपको बताई जाएगी। इंतजार करिए, सूचना का इंतजार करिए। आज के लिए मेरी तरफ से इतना ही। टारगेट विद ऑनलाइन इंस्टीट्यूट के साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप कहां से हमें देख रहे हैं इसका कमेंट जरूर किया करिए, कैसा वीडियो लगा इसका कमेंट जरूर किया करिए और अपने सुझाव जरूर प्रेषित किया करिए। आपके सुझाव हमारे चैनल के लिए संजीवनी की तरह है और आपके सुझावों पर हम हमेशा अमल भी करते हैं। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।